हुआ है हुआ है हुआ है हुआ हुआ है जो बात करें हैं जो अगले चेप्टर में मैंने पढ़ाया था कि मट्टी विटेमिन जो परकार के होते हैं तो उसमें कि मैंने सिर्फ आपको डिस्कुपशन दिया था कि मट्टी विटेमिन इतने परकार के होते हैं उसके नाव होते हैं आज हम्मारे पास हम दभा ले करके आरें जैसे आप देख सकते हैं, तो यह दवा, यह multi vitamin कौन इसको खा सकता है, किसको खाना चाहिए, और खास करके, कोरुणा काल में इस medicine को खाने से क्या फाइदा है, तो इसी के बारे में पूरी हमारी videos रहे हैं, तो आप हमारी video को लाश्ट लग जरूर देखे, पहले हम बात या आप खुद खाना चाहते हैं, तो खा सकते हैं, इसमें से कोई दिकत नहीं है, लेकिन कभी-कभी हो जाता है, कि ये दवाएं जाला खाने से ये hypervitaminosis करवाता है, ठीक है, तो hypervitaminosis जब होती है, तो अगर complicated लाता है, वो आपको पता नहीं चल पाएगी, वो doctor investigator कर लेगी, ठी ठीक है, तो ये जो दवाएं होती है, ये दवा multi vitamins, यानि कि बहुत सारा food supplement को add किया जाता है, कुछ-कुछ ऐसे होते हैं, animals product को भी use करके इस दवा को गनाया जाता है, ठीक है, तो हम बात करेंगे, ये इस दवा की जो हमारे हाथ में जो दवाएं, ये दवाएं है, इसका ना ठीक है, कंपनी का नाम जो है, जो जवाएं कंपनी को बनाती है, उसका नाम है Cavantis Pharmaceuticals PBT-LTDs, लेकिन वो कंपनी जिस नाम से multi vitamins को बेच रही है, वो है VitaX, ठीक है, जो इसमें chemical ingredients पाये जाते हैं, वो chemical ingredients होते हैं, multi vitamins with multi mineral and antioxidant, जिसमें से soft gelatin capsule रहते है, soft gelatin capsule आप heart gelatin capsule उसको कहते हैं, जिसमें gelatin's रहते हैं, gelatin's एक proteins है, ठीक है, तो वो soft जब दबाएंगे, आप इसके कबर को खोलेगे और उसको दबाएंगे, तो वो soft रहता है, दब जाता है, फिर वो छोड़ दीजेगा, तो आपने straight पे आ जाता है, ठीक करके चकना चुरू हो जाता है, ठीक है, उसको hard gelatin capsule कहते हैं, ठीक है, ठीक है, तो ये दवाएं जो है, वो खास करके जो पाये जाते हैं, वो अपकर रहता है, calcium रहता है, calcium, phosphorus, d-l-methylene, ferrous sulfate, potassium chloride, vitamin B6, vitamin B1, vitamin B2, vitamin C, vitamin E, and magnesium, vitamin A, जो 1090 units होते हैं, और आपका रहता है, molybdenum, vitamin D3, जो आपका D3 रहता है, वो 100 unit इसमें multivitamins में पाया जाते हैं, और आपका vitamin B12 रहता है, ये vitamin, ये vitamin की दवाएं, बहुत ही, अब कारगार काम करती हैं, इस treatment में किसी को भी right to advice करते हैं, तो अच्छी हमने देखा है, कि इसका पहुत ही ज़्यादा अच्छा benefit है, तो सबसे बड़ी बात है, कि अगर किसी को right to advice करते हैं, हम किसको ये दवा दे सकते हैं, तो ये दवा है, खाने के लिए इसके जो डॉज होते हैं, वो डॉज होता है कि एक capsule रात में खाना खाने के बाद, या तो एक capsule सुवा खाना खाने के बाद, यानि once in day, एक दीम में एक बाद, और इसका use है, जिसका फाइदे हैं, वो ये हैं कि अगर आपको कमरदर्ध है, या बदन दर्ध है, या फिर आपको weakness लग रही है, जादा weakness लग रही है, कमजोरी लग रही है, ठीक है, तो इस दवा को इस्तमाल कर सकते हैं, करोना काल में अपना immunity को बढ़ाने के लिए, भी इस दवा का इस्तमाल कर सकते हैं, अगर किसी का दवा चला हुआ है, एंटिवाइटिक्स, तो भी इसके साथ में इसका इसका इस्तमाल कर सकता है, ठीक है, तो ये वीडियो हमारा कैसा लगा, आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाएं, और हमारा चैनल Dr.Shawal Pharmacy को जरूर सब्सक प्सक्राइब करें, उसके लिए थैंक यू, और इस वीडियो को जरूर सेब करें।